Hello friends, welcome to IAS Hindi. I hope you all are doing great. बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 1920 से संबंधित हमारा ये लेक्चर सीरीज़ का आज ये दूसरा एपिसोड है। इसमें हम चैप्टर सेकेंड के बारे में बात करेंगे जो कि स्टेट फाइनेंसेस से संबंधित है। इकोनॉमिक सर्वे में इस चैप्टर की शुरुआत एक चाणक्य के कोट के द्वारा की जाती है। इस कोट का उपयोग हम अपने मेंस आंसर राइटिंग में कर सकते हैं। ये कहता है कि a well planned work produces good results even in adverse condition. अच्छे से किया गया कार्य हमेशा ही एक अच्छा फल प्रस्तुत करता है, भले ही सिचुएशन कितना भी ख़राब क्यों ना हो। तो इस तरह का जो कोट है वो हर चैप्टर के बिगनिंग में दिया गया है। कुछ कोट्स हैं जिसका हम यूज़ कर सकते हैं अपने मेंस आंसर राइटिंग में। तो इसकी शुरुआत करने से पहले, डेटाज के बारे में पता करने से पहले कुछ टर्म्स हैं जिसके बारे में हम जान लेते हैं कि वो होता क्या है, क्योंकि इस चैप्टर में मेनली डेटाज हैं, बहुत सारे हैं और हमें सिर्फ कुछ चुनिंदा चीज़ें ही याद करनी है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो हम सिर्फ उन चीज़ों को ही पढ़ेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा टर्म है वो ये है कि कैपिटल एंड रेवेन्यू अकाउंट क्या होता है। तो देखिए, कैपिटल अकाउंट जिसको पूंजीगत लेखा कहते हैं हिंदी में, एंड रेवेन्यू अकाउंट मतलब कि राजस्व लेखा। ये जो कैपिटल अकाउंट यानी कि पूंजीगत लेखा होता है, इसमें राज्य राज्य सरकार के वैसे ट्रांजैक्शन, वैसे लेन देन दर्ज होते हैं जिसका जो है वो long term long term implications होते हैं, दीर्घकालीन इम्पैक्ट पड़ता है। जैसे कि बोरोइंग, कर्ज लेना या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्टमेंट करना। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको कम से कम पाँच छः साल, दस साल इस इतना टाइम चाहिए। ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो एक टाइम स्पैन रिक्वायरमेंट है। तो इस तरह के जो खर्चे राज्य सरकार के द्वारा किए जाते हैं, इस सब का जो अकाउंट होता है, जो लिखा जाता है, वो सब आता है हमारा कैपिटल अकाउंट में। अब जो रेवेन्यू अकाउंट है, जो राजस्व लेखा है, वो ऐसा लेखा होता है उसमें उस तरह के लेन देन शामिल होते हैं जो सिर्फ वर्तमान वर्ष के लिए होते हैं, जिसका यूज़ जो है सिर्फ वर्तमान वर्ष में होता है, short term implications current year के लिए। जैसे कि हमारा जीएसटी के अंदर कितना कलेक्शन आया है या फिर सैलरी पे पेमेंट कितनी की गई है, ये सारी चीज़ें। तो अगर हम नटशेल में समझें तो ये कि कैपिटल जो है वो लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस वाली जितनी भी चीज़ें होती है वो सब हमारा कैपिटल अकाउंट में आता है। जो करेंट ईयर के लिए जिसका शॉर्ट टर्म इम्प्लीकेशन होता है वो सारी की सारी चीज़ हमारी रेवेन्यू अकाउंट में आती है। अब हम बात करते हैं कि डायरेक्ट टैक्सेस क्या होती है एंड इनडायरेक्ट टैक्स क्या होती है। तो वैसी टैक्सेस, प्रत्यक्ष कर वैसे कर होते हैं जो जिसका जो बोझ है वो डायरेक्ट उस पर्सन पे पड़ता है, जैसे कि इनकम टैक्स, वेल्थ टैक्स, बाकी सारी चीज़ें। तो जिसकी इनकम है उस इंसान को वो टैक्स देना पड़ता है, तो इसलिए इसको हम कहते हैं डायरेक्ट टैक्स। अब आता है कि अप्रत्यक्ष कर या फिर इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है। तो इसमें जो बोझ है, जो कर का जो बोझ है वो आमतौर पे उस इंसान पे नहीं पड़ता, जो उसको चुकाता है। जैसे कि जो हमारा सेल टैक्स है, ये दिया तो जाता है विक्रेता के द्वारा है, पर इसको पे किया जाता है खरीदार के खरीदार के द्वारा लिया जाता है। तो जैसे कि सेल टैक्स है, ये पे करेगा सेलर, पर इसको मिलेगा किससे? बायर से। तो ये एक तरह से जो इस टैक्स का जो बोझ है वो इनडायरेक्टली किस पे आया है? बायर पे। पेड किसके द्वारा किया जा रहा है? सेलर पे। इसलिए इसको हम कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। अब हम बात करते हैं कि फिस्कल डेफिसिट क्या होता है एंड प्राइमरी डेफिसिट, मतलब राजकोषीय घाटा एंड प्राथमिक घाटा। तो जितना हमारा आमदनी है उससे ज़्यादा अगर हमारा खर्चा है तो ऑब्वियसली हम घाटे में रहेंगे। इसी को अगर हम समझना चाहें आमतौर पे भाषा में तो यही हुआ, इसी को हम फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। मतलब जितनी आमदनी नहीं उससे ज़्यादा खर्चा, एक्सेस ऑफ टोटल एक्सपेंडिचर, ठीक है। प्राइमरी हमारा डेफिसिट क्या होता है कि जब हम किसी से उधारी लेते हैं तो हमको इंटरेस्ट पेमेंट देना होता है। तो अगर उस उधारी में जितना इंटरेस्ट दे रहे हैं उसको अगर हम माइनस कर दें तो जो हमारे पास डेटा आता है उसी को हम कहते हैं प्राइमरी डेफिसिट, यानी कि प्राथमिक घाटा। वैसा घाटा जो ब्याज भुगतान घटा देने पे जो हमें प्राप्त होता है, ठीक है। ये जो है वो अतीत की देनदारियों को ध्यान में रखे बिना सरकार के घाटे को व्यक्त करता है कि करंट में सरकार ने कितना लॉस में रही है, ये सारी चीज़ों को पता करने के लिए। अब हम जो हमारे जो इम्पोर्टेंट डेटाज हैं एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा ये है कि राजकोषीय घाटा जो फिस्कल डेफिसिट है वो निर्धारित सीमा के अंदर ही रहा है। रहना चाहिए कितना? थ्री परसेंट से कम, थ्री परसेंट के कम ही रहा है। बिहार का जो रहा है वो टू पॉइंट सिक्स परसेंट रहा है जी एस डी पी के, ठीक है। यहाँ पे देखिए two point six eight percent रहा है। साथ ही साथ जो हमारा रेवेन्यू सरप्लस है वो one point three four percent of G S D P रहा है। जो हमारा public debt liability state government की है वो रही है three three two point three four percent के आसपास। ये तो हमारा यहाँ पे तीन जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो हमें याद करनी वो ये कि फिस्कल डेफिसिट जो है वो two point six eight percent है, जो हमारा रेवेन्यू सरप्लस है वो one point three four percent है, और जो public debt liability of state government है वो thirty two point three four percent है। साथ ही साथ हमें मालूम है कि किसी भी राज्य सरकार को केंद्र सरकार के द्वारा जो भी अनुदान दिया जाता है वो वित्त आयोग के रिकमेंडेशन पे होता है। तो पंद्रहवें वित्त आयोग का जो रिपोर्ट है वो पेश किया जा चुका है और उसके अनुसार बिहार का जो हिस्सा है वो वर्तमान में कितना है, नाइन पॉइंट सिक्स सेवन फ़ीसदी है, उसको बढ़ा के ten point zero six percent कर दिया गया है। तो यहाँ पे एक, एक सवाल बनता है, तो बिहार का कितना हिस्सा है, ten point zero six percent in according to fifteenth finance commission recommendation.
अब हम बात करते हैं कि बिहार में कुल राजस्व प्राप्ति कितने करोड़ रही। तो ये प्योर डेटा है, आपको इसको मगअप करना है, याद करना है। और याद होता है तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं, बिकॉज़ इतनी सारी चीज़ें किसी भी इंसान के लिए याद करना बहुत मुश्किल है। तो सबसे पहले तो ये कि वर्ष 2018-19 में बिहार में कुल राजस्व प्राप्ति जो है वो one three one seven nine three crore रुपए रही है। पूंजीगत प्राप्ति कैपिटल रिसिप्ट जो रही है वो रही है twenty four nine four crore रुपए। और जो राज्य में जो राजस्व व्यय रहा है, जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर रहा है, वो हमारा रहा है one two four eight nine seven crore. और जो कुल व्यय मतलब टोटल एक्सपेंडिचर जो स्टेट में रहा है वो one five four six five five crore के आसपास। तो हमारा जो राजस्व प्राप्ति है, मतलब जो रेवेन्यू जो सरकार को मिला है, जो रेवेन्यू रिसिप्ट है, वो कितने फीसदी दर से बढ़ा है? 12.2। तो सवाल यहाँ से बनता है कि रेवेन्यू रिसिप्ट की जो इंक्रीजमेंट है वो कितने परसेंट से हुई है? तो 12.2% से रही है। और राजस्व व्यय जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो कितने परसेंट से बढ़ा है? 21.7% से बढ़ा है। तो यहाँ पे हमारे कौन कौन से डेटा आ गए? पहला तो ये कि राजस्व प्राप्ति कितनी हुई है 2018-19 में, उसके बाद राजस्व व्यय कितना हुआ है, साथ ही साथ कुल व्यय कितना हुआ है, राजस्व प्राप्ति में कितनी वृद्धि हुई है, मतलब कितनी फीसदी से वो बढ़ी है या घटी है, और राजस्व व्यय कितना रहा है। तो राजस्व व्यय, वृद्धि और प्राप्ति व्यय कितनी हुई है, बाकी सारी चीज़ें हमें याद करनी है। अब जो हमारे लिए इस चैप्टर में कुछ खास था नहीं, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के बिगनिंग में ही कहा कि मेनली डेटाज हैं जो हमें याद करनी है, और वो भी कुछ स्पेसिफिक वंस। कुछ क्वेश्चंस एमसीक्यू जो इस चैप्टर से संबंधित है वो इस तरह से हैं कि आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वर्ष 2018-19 में बिहार में राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद के कितने फीसदी रहा है? सबसे पहला हमारा आंसर है 2.68%, 1.34%, 1.35% एंड 2.65%। तो हमने अभी तुरंत पढ़ा है, it is 2.68%। Next question, aarthik sarvekshan 2019-20 के अनुसार जीएसडीपी का कितना परसेंट जो है वो रेवेन्यू सरप्लस रहा है? तो कितना प्रतिशत रहा है? It is 1.34%। Next question, पंद्रहवें वित्त आयोग ने वर्ष 2020-21 के लिए अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। वित्त आयोग की पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश के अनुसार केंद्र के कुल शेयरेबल रिसोर्स पूल में बिहार का जो प्रतिशत है वो 9.67 फीसदी से बढ़ाकर 2021 के लिए कितना प्रतिशत हो गई है, मतलब कितना परसेंट का इंक्रीज हुआ है। तो ये हमने अभी देखा है 10.06%। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो। That's all for today. Thank you, thank you very much for this discussion.